तो मैंने कल वाले वीडियो में बताया था tec certificate online apply करने के लिए। tec certificate online apply करने के बाद मैंने आपको कल बताया था कि अगर tec certificate आपने अप्लाई कर लिया होगा तो tec certificate apply करने के बाद csc certificate यानी csc registration करने के लिए आपको बताऊंगा। तो मैं इस वीडियो में बताऊंगा पूरी कंप्लीट जानकारी के साथ कि csc सर्विस के लिए आपको REGISTRATION कैसे करना है, यानी कि csc सर्विस लेने के लिए आपको ऑनलाइन APPLY कैसे करना है। तो इसमें मैं कंप्लीट जानकारी देने वाला हूं, तो वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। चैनल आप सभी को अच्छा लगेगा तो एक लाइक कर दीजिएगा, चैनल पर नए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले तो आपको tec certificate apply करना होगा। tec certificate apply करने के लिए आपको चैनल पर जाना है, वहाँ से वीडियो देख लेना है, या तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया रहेगा, वहाँ से आप वीडियो देखकर आप csc के लिए APPLY कर सकते हैं। tec certificate apply करने के तो ऑनलाइन APPLY करने के लिए आपको यहाँ पर आना है और यहाँ पर आपको टाइप करना है csc registration। तो इस तरह से सर्च करने लेंगे। यहाँ पर आपको सर्च करने के बाद आप पेज देख पाएंगे। तो यहाँ पर आप देख पा रहे हैं, यहाँ पर लिखा हुआ H T T P S registration। आप यही वाला लिंक केवल ओपन कीजिएगा, अदर लिंक आपको ओपन करने की ज़रूरत नहीं है। इसका लिंक वैसे मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा। यहाँ पर आपको csc registration पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद आपको पेज कुछ ऐसा देखने को मिलेगा। यहाँ पर आपको आना है और यहाँ पर APPLY वाले सेक्शन पर जाना है और यहाँ पर आपको मैंने tec certificate apply करने का वीडियो बना दिया हूँ, वहाँ से आप वीडियो देख लेंगे। इसके बाद आप csc apply करेंगे। इसके लिए आपको आना होगा यहाँ पर न्यू REGISTRATION पर, इस पर आपको क्लिक करना होगा। क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको चूज करना है आपको, अ, CSC VLE। तो यहाँ पर इस पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर आपको tec certificate number डालना है। इसके बाद यहाँ पर मोबाइल नंबर डालेंगे। इसके बाद यहाँ पर जो कैप्चा दिखाई दे रहा है ये वाला, ये वाला कैप्चा बॉक्स इसमें डालेंगे और इसके बाद यहाँ पर सबमिट का सेक्शन है, इस पर आपको क्लिक कर देना होगा। तो चलिए मैं यहाँ पर क्लिक कर देता हूँ। मैं अपना डिटेल यहाँ पर फिल कर चुका हूँ। इसके बाद सबमिट वाला सेक्शन पर है, इस पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद इस तरह से आप यहाँ पर लॉगिन हो जाएगा। यहाँ पर लिखा है O T P has been sent your mobile number, जो लास्ट का डिजिट यहाँ पर शो कर रहा है। और यहाँ पर आपको ओ टी पी डाल लेना है। ओ टी पी डालने के बाद यहाँ पर आपको ईमेल आईडी डाल लेना है। ईमेल आईडी डालने के बाद ये वाला कैप्चा इस वाले बॉक्स में फिलअप करना है। इसके बाद यहाँ पर सबमिट का सेक्शन है, इस पर क्लिक कर देना है। मैं यहाँ पर ओ टी पी भी डाल चुका हूँ। डालने के बाद यहाँ पर सबमिट का सेक्शन है, इस पर क्लिक कर देंगे। इसके बाद जो आपने ईमेल आईडी डाला होगा उस ईमेल आईडी पर आपको यहाँ पर ओटीपी डाल लेना है, जो ओटीपी ईमेल पर गया होगा। दस चौवन सत्तावन। ओटीपी डालने के बाद सबमिट करेंगे तो आपको पेज कुछ ऐसा देखने को मिलेगा। इस तरह से देखने के बाद यहाँ पर इंस्ट्रक्शन दिया गया है कि इंस्ट्रक्शन आपको जो डिटेल यहाँ पर भरना है तो इंस्ट्रक्शन ये वाला रीड कर लेंगे। जैसे कि यहाँ पर लिखा हुआ है कि जो भी डिटेल यहाँ पर फिलअप करना है आधार कार्ड के माध्यम से फिलअप करना है, जो आधार कार्ड पर लिखा हुआ है। यहाँ पर आप डिटेल आपको यहाँ पर आधार नंबर डाल लेना है, जो आपको डिटेल दिखाया जा रहा है यहाँ पर आधार नंबर डालेंगे। इसके बाद यहाँ पर जेंडर सेलेक्ट किया हुआ है। इसके बाद यहाँ पर डेट ऑफ बर्थ डाला हुआ है आपका। यहाँ पर स्टेट अपना सेलेक्ट करना है, यहाँ पर डिस्ट्रिक्ट अपना सेलेक्ट करेंगे। इसके बाद लोकेशन टाइप यहाँ पर सेलेक्ट करेंगे, जैसे आपको अगर ग्रामीण क्षेत्र से होंगे तो यहाँ पर रूरल, अगर शहरी क्षेत्र से होंगे तो यहाँ पर अर्बन सेलेक्ट करेंगे। इसके बाद आपको नीचे का ऑप्शन यहाँ पर देखेंगे, यहाँ पर आपको ऑप्शन दिया गया है फिर ऑथेंटिकेशन। ऑथेंटिकेशन यानी कि वेरिफिकेशन के लिए तो यहाँ पर ओटीपी के माध्यम से अगर करें कब, जब आपके आधार कार्ड के साथ मोबाइल नंबर लिंक होगा तो यहाँ पर ओटीपी वाला चूज करेंगे। अगर आपके पास आधार कार्ड में मोबाइल नंबर लिंक नहीं है तो ये वाला दोनों ऑप्शन चूज करना होगा। इन दोनों में से यहाँ पर एफ एम आर का मतलब है कि फिंगरप्रिंट के माध्यम से, जैसे मोर्फो डिवाइस, मंत्रा मंत्रा डिवाइस सब जो होता है वो सबसे यहाँ पर कर सकते हैं। अगर आपके पास वो सब नहीं तो अगर आयरिस डिवाइस है तो यहाँ पर आयरिस वाला पर इस पर क्लिक करना होगा। इस पर क्लिक करने के बाद आपका आयरिस वेरिफिकेशन लगेगा, इसके बाद आधार वेरिफिकेशन हो जाएगा, इसके बाद आपको सारा डिटेल यहाँ से कंप्लीट हो जाएगा। तो मेरे पास यहाँ पर आधार कार्ड में मोबाइल नंबर लिंक है, वो इसलिए यहाँ पर मैं ओटीपी वाला चूज करूँगा। इसके बाद ये वाला कैप्चा बॉक्स है, इस वाला बॉक्स में फिलअप करूँगा। इसके बाद यहाँ पर I agree का सेक्शन है, इस पर टिक, टिक लगाऊंगा। इसके बाद यहाँ पर सबमिट का सेक्शन है, इस पर क्लिक कर लूँगा। तो चलिए मैं यहाँ पर सारा डिटेल फिल कर लेता हूँ, इसके बाद आगे का प्रोसेस यहाँ से शो कर देता हूँ। आप यहाँ पर देख पा रहे हैं कि मैं यहाँ पर डिटेल सारा फिल कर चुका हूँ। फिल करने के बाद यहाँ पर आपको क्या करना है, सबमिट का सेक्शन इस पर क्लिक कर लेना है। इस पर आप जैसे क्लिक करोगे तो इस तरह से आपको वेट कराया गया। वेट कराने के बाद यहाँ पर आपको चूज कर लेना है। यहाँ पर इस पर क्लिक करेंगे, यहाँ पर ओटीपी वाला पर सेलेक्ट करेंगे। इसके बाद यहाँ पर एसएमएस, मोबाइल या ओटीपी दोनों पर जाएगा। अगर दोनों पर भेजना चाहे तो दोनों पर चेक बॉक्स ऐसे कर ले रहेंगे, नहीं तो आप छोड़ देंगे। जैसे मैं दोनों पर क्लिक कर लेता हूँ, इसके बाद जनरेट ओटीपी पर क्लिक कर लूँगा। यहाँ पर ओटीपी मेरा आ जाएगा। यहाँ पर ओटीपी को यहाँ पर फिलअप करना है। इस वाले बॉक्स में ओटीपी डालने के बाद यहाँ पर वैलिडेट ओटीपी पर क्लिक कर लेना है। तो चलिए मैं यहाँ पर ओटीपी डाल लेता हूँ। मैं अपना ओटीपी डाल चुका हूँ। इसके बाद वैलिडेट ओटीपी पर क्लिक कर लूँगा। क्लिक करने के बाद आपको पेज कुछ ऐसा देखने को मिलेगा। आप यहाँ पर देख पा रहे हैं कि मैं जहाँ पर ओटीपी वेरीफाई किया, वेरीफाई करने के बाद यहाँ पर email verify, mobile number verify, इसके बाद TEC certificate number verify verify हो चुका है। इसके बाद यहाँ पर आपको एक फ़ोटो चूज कर लेना है। फ़ोटो आपको 20 केबी के ऊपर होना चाहिए मैक्सिमम। मैक्सिमम यहाँ पर 20 केबी यहाँ पर लिखा हुआ है, यानी कि मैक्सिमम आपको 20 केबी से ज़्यादा नहीं होना चाहिए फ़ोटो। और इसके बाद नीचे आना है और नीचे आने के बाद यहाँ पर मैं डिटेल समझा देता हूँ। यहाँ पर कौशिक डिटेल लिखा हुआ है, यानी कि अपना कैफ़े के नाम या तो कुछ भी जो भी नाम होगा यहाँ पर डालना हो। जैसे कैफ़े का नाम होगा तो यहाँ पर अपना डाल देंगे, या तो अपना नाम भी यहाँ पर डाल सकते हैं। इसके बाद स्ट्रीट यानी गली या मोहल्ला का नाम डालेंगे। यहाँ पर स्टेट पहले से सिलेक्ट किया हुआ है। इसके बाद यहाँ पर डिस्ट्रिक्ट फिर से सेलेक्ट कर लेना है, सब डिस्ट्रिक्ट है। और इसके बाद लोकल अर्बन बॉडी यहाँ पर सेलेक्ट कर लेना है। इसके बाद यहाँ पर गांव या विलेज या शहर का नाम डालेंगे। यहाँ पर वार्ड नंबर होगा तो वार्ड नंबर डालेंगे। इसके बाद आप क्या करना है कि थोड़ा सा नीचे आना है, जैसे मैं यहाँ पर शो कर देता हूँ और थोड़ा सा यहाँ पर नीचे आएंगे। यहाँ तक मैं आपको डिटेल बता दिया था। इसके बाद आपको यहाँ पर क्या करना है कि यहाँ पर आप पिन कोड डाल लेना है। इसके बाद पोस्ट ऑफिस चूज करना है, यहाँ पर या तो टाइप करेंगे, यहाँ पर पुलिस स्टेशन का नाम। इसके बाद लैटिट्यूड एंड लॉन्गिट्यूड टाइप करना है। इसके बाद पॉइंट ऐप मैप पर यहाँ पर क्लिक करके आपको यहाँ से मैप सेट करना होगा। यहाँ पर मैप सेट करने के यहाँ पर मैप सेट करने के बाद आपको क्या करना है कि थोड़ा सा यहाँ पर नीचे आएंगे। यहाँ पर आपको क्या करना है कि पैन डिटेल डालना है। यहाँ पर पैन कार्ड इंडिविजुअल सेलेक्ट करेंगे। आपका इंडिविजुअल होगा तो इंडिविजुअल, नहीं तो कंपनी का हो तो कंपनी डालना है। ज़्यादातर व्यक्ति का इंडिविजुअल ही रहता है।
और इसके बाद फिर क्या करना होगा कि यहाँ पर आपको पैन नंबर अपना डालेंगे, जो भी आपका पैन नंबर होगा। इसके बाद वेरीफाई पर क्लिक कर लेंगे, आपका पैन नंबर वेरीफाई हो जाएगा। इसके बाद यहाँ पर बैंक डिटेल आपको डालना है। यहाँ पर बैंक सेविंग है या करेंट है, आपका अकाउंट नंबर वो अपना चूज करेंगे। जैसे अधिकतर लोगों के पास सेविंग होता है तो सेविंग अपना चूज करेंगे, या तो करंट जो भी आपका होगा अपने अनुसार सेलेक्ट करेंगे। मेरा यहाँ पर सेविंग है तो सेविंग यहाँ सेलेक्ट करूँगा। इसके बाद यहाँ पर अकाउंट होल्डर यहाँ पर नेम डालेंगे, जो अकाउंट पर नाम है आपका। इसके बाद I F S C code यहाँ पर डालेंगे। इसके बाद यहाँ पर अकाउंट नंबर डाल लेंगे। इसके बाद चेक या कैंसिल, चेक कैंसिल डालेंगे, या तो आपका जो पासबुक होगा पासबुक यहाँ पर आप डाल सकते हैं। पासबुक यहाँ पर सौ के बी के अंदर होना चाहिए, यहाँ पर आपको लिखा हुआ है, तो इस तरह से डाल लेंगे। इसके बाद आपको क्या करना है कि यहाँ पर केवाईसी में डॉक्यूमेंट आपको फिलअप करना है। केवाईसी डॉक्यूमेंट में आपको क्या क्या डॉक्यूमेंट है तो यहाँ पर आप चूज करेंगे तो यहाँ आपको डॉक्यूमेंट मिल जाएगा। इसके बाद यहाँ पर अपलोड कर देना है डॉक्यूमेंट को। यहाँ पर आप देख पा रहे हैं कि ओनली जेपीजी या पीएनजी फाइल आपको डालना है। इसके बाद एग्री का ऑप्शन, एग्री पर क्लिक करेंगे। इसके बाद यहाँ सबमिट पर क्लिक कर लेना है। तो चलिए मैं यहाँ पर पूर्ण डिटेल्स डाल लेता हूँ। इसके बाद डालने के बाद आपको डिटेल बारी बार से फिर से आपको एक बार समझा देता हूँ। एक बात यहाँ पर ध्यान दें कि जो फोटो आपका होगा, फोटो आपको कम से कम यहाँ पर 9 से 20 के बी के अंदर होना चाहिए। मैं डिटेल यहाँ फिर से आपको कंप्लीट करा देता हूँ। यहाँ पर आप देखिए, यहाँ पर मैं फ़ोटो चूज कर चुका हूँ, यहाँ पर वेरीफाई सभी चीज़ हो चुका है। यहाँ पर इसके बाद यहाँ पर नाम, कोशिक डिटेल यहाँ पर डाल चुका हूँ। यहाँ पर स्टेट, यहाँ पर स्टेट और यहाँ पर sub division, location, body, urban वाले। इसके बाद यहाँ पर विलेज या सिटी का नाम, यहाँ पर वार्ड नंबर, इसके बाद पिन कोड, यहाँ पर पोस्ट ऑफिस, इसके बाद पुलिस स्टेशन, इसके बाद लॉन्गिट्यूड एंड लैटिट्यूड यहाँ पर सिलेक्ट करना है। आपको सेलेक्ट करने के यहाँ पर पॉइंट ऑन मैप पर आना है, इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको मैप पूरा ओपन हो जाएगा और यहाँ पर आपको सेट करना है। यही आपका मेन प्रोसेस होता है सेटअप करने के लिए। तो सेटअप करने के लिए आपको क्या करना है कि आपको यहाँ पर प्लस वाला आइकन है, इस पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर क्लिक करने के बाद जहाँ पर आपका नियरेस्ट लोकेशन है यहाँ पर आपको चूज कर लेना है। तो चलिए मैं यहाँ पर चूज कर लेता हूँ। यहाँ पर नियरेस्ट लोकेशन लगभग में आपको नियरेस्ट होना चाहिए, ये नहीं कि पूरा सटीक हो जाए। सटीक हो जाए तो और अच्छी बात है, लेकिन यहाँ पर ज़्यादा कोशिश कीजिएगा उसके नियरेस्ट यानी कि उसके सटीक बैठाने की कोशिश कीजिएगा। तो चलिए मैं इनके नियरेस्ट यहाँ पर बैठा देता हूँ। मैं यहाँ पर सेटअप कर चुका हूँ लोकेशन। लोकेशन सेटअप करने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ पर आपको पैन नंबर डाल लेना है। पैन नंबर यहाँ पर डाल चुका है। इसके बाद वेरीफाई वाले सेक्शन पर क्लिक करेंगे, आपका पैन नंबर वेरीफाई इस तरह से सक्सेसफुल लिख देगा। इसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पर अकाउंट नंबर, अकाउंट डिटेल यहाँ पर दिया गया है। मैं यहाँ पर अकाउंट डिटेल भी फिल कर चुका हूँ, अकाउंट होल्डर नेम भी डाल चुका हूँ, I F S C code भी डाल चुका हूँ। यहाँ पर I F S C code जैसे डालेंगे यहाँ पर बैंक का सारा डिटेल यहाँ पर ओपन हो जाएगा ऑटोमेटिक। इसके बाद नीचे आने यहाँ पर आपको बैंक का पासबुक डालेंगे या तो चेक डालेंगे। जैसे मैं यहाँ पर पासबुक डाल चुका हूँ और यहाँ पर एक केवाईसी डॉक्यूमेंट चूज कर लेना इनमें से। जैसे मैं आधार कार्ड डाल लिया हूँ तो आधार कार्ड यहाँ पर चूज कर लूँगा, जो भी आपके पास होगा अपना चूज कर लेंगे। इसके बाद आपको क्या करना है कि यहाँ पर I agree का सेक्शन है, इस पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर सबमिट का सेक्शन है, सबमिट पर क्लिक कर लेंगे। यहाँ पर अपना पूरा डिटेल जो भी होगा अपने से मिला लेंगे। जो भी डिटेल आपका सही सही रहना चाहिए, गलत डिटेल नहीं डालिएगा। जो भी डिटेल होगा सही डाल के यहाँ पर आपको सबमिट कर देना है। तो चलिए मैं यहाँ पर सबमिट करके शो कर देता हूँ। यहाँ पर आप नीचे आएंगे और नीचे आने के बाद यहाँ पर सबमिट का सेक्शन है, यहाँ पर क्लिक कर लेंगे। यहाँ पर आपको डिटेल इस तरह से आपका कंप्लीटली सक्सेसफुल। यहाँ पर मेरा जो डिटेल था यहाँ पर सक्सेस नहीं हुआ, इसलिए क्योंकि यहाँ पर अल्फ़ाबेट कोई नहीं, यहाँ पर केवल अल्फ़ाबेट डाला, यानी कि कोई स्पेशल कैरेक्टर जैसे पॉइंट दे देना या हाइफन दे देना, इस तरह से नहीं देना है इसमें। और यहाँ पर अपना पूरा डिटेल फिल कर लें, सही तरीका से फिलअप करेंगे। तो यहाँ पर मैं डिटेल सारा सही कर चुका हूँ। सही करने के बाद मैं सबमिट करके शो कर देता हूँ। तो चलिए यहाँ पर सबमिट पर क्लिक कर लेते हैं। एक बात और ध्यान देंगे, यहाँ पर जैसे ही मैं यहाँ पर अभी सबमिट कर रहा था तो यहाँ पर विलेज वाला में थोड़ा सा दिक्कत आया था। इसलिए दिक्कत आया था क्योंकि इनका जो विलेज का नाम था बहुत बड़ा था, तो इनका विलेज का नाम यहाँ पर केवल यहाँ पर लिखा हुआ है दस कैरेक्टर में ही लिखना है, यानी कि दस नंबर में ही लिखना है, दस, दस अल्फ़ाबेटिक लेटर में है। तो यहाँ पर दस अल्फ़ाबेटिक लेटर कर लिया हूँ और करने के बाद यहाँ पर मैं सबमिट करके शो कर देता हूँ। चलिए यहाँ पर सबमिट कर लेते हैं। यहाँ पर आप देख पा रहे हैं application has been submit successful हो चुका है। ये आपका रेफरेंस नंबर, यही रेफरेंस नंबर आपको कॉपी करके रख लेना है और इसको आपको रेफरेंस नंबर कॉपी करने के बाद यहाँ से आपको ये प्रिंट का ऑप्शन है, यहाँ पर प्रिंट कर लेंगे। सभी डिटेल आपको देखने को मिल जाएगा। यहाँ से मैं प्रिंट करके सेव कर लेता हूँ। तो इस तरह से आप प्रिंट करके सेव कर लेंगे। यहाँ पर आपका पूरा डिटेल जो भी अभी तक आपने फिलअप किया होगा यहाँ पर डिटेल देखने को मिल जाएगा। अब क्या करना है कि अब आपको स्टेटस चेक करना होगा कि आपका कहाँ तक ये प्रोसेस हो चुका है। तो आपका CSC ID मिला है अथवा नहीं मिला है तो आप कैसे चेक करना होगा। तो चेक करने के लिए मैं आपको दिखाता हूँ कि आपको कहाँ से CSC ID के लिए चेक करना है कि आपका प्रोसेस में है या कंप्लीट हो चुका है। चेक करने के लिए आपको बैक आना है और बैक आने के बाद आपको एक करना है ट्रैक। तो यहाँ पर मैं बैक आ चुका हूँ। बैक आने के बाद मैं आपको कोशिश कर रहा हूँ यहाँ पर दिखाने के लिए कि आपको यहाँ पर ट्रैक कैसे करना है। तो यहाँ पर आपको आने के बाद यहाँ पर ट्रैक एप्लीकेशन का एक ऑप्शन है, तो इस पर आपको क्या करना है कि क्लिक हेयर पर क्लिक कर देंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको रेफरेंस नंबर जो मांगा जाएगा, जो आपने रेफरेंस नंबर अभी सबमिट किया था, रेफरेंस नंबर मिला था, चलिए मैं यहाँ पर डाल लिया हूँ। डालने के बाद यहाँ पर कैप्चा को डाल लेना है इस तरह से, और कैप्चा डालने के बाद आपको इस तरह से डाल लेना कैप्चा। इसके बाद सबमिट पर क्लिक करना है। यहाँ पर आप देख पा रहे हैं कि यहाँ पर मैंने जो डिटेल फिल किया था जिनके नाम से वहाँ पर डियर नाम वहाँ पर लिखा हुआ है, यहाँ पर रेफरेंस नंबर डाला हुआ है। इसके बाद यहाँ पर लिखा है योर एप्लीकेशन एज यहाँ पर अंडर अंडर रिव्यू, यहाँ पर अंडर में है, प्रोसेसिंग में है। आपका जैसे यहाँ पर कंप्लीट हो जाएगा, कंप्लीट हो जाने के बाद यहाँ पर आपको CSC ID आपको यहाँ पर मिल जाएगा। तो यही थी छोटी सी अपडेट। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक जरूर कर दीजिएगा। अगर इससे रिलेटेड कोई भी समस्या है तो आप हमारे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। तो ये वेरीफाई होने के लिए आपको लगभग एक महीना भी टाइम लग सकता है, दो दिन भी टाइम लग सकता है, आपको पंद्रह दिन के अंदर भी हो सकता है। तो आप जल्द से जल्द वेरीफाई कराने के लिए आप अपने नज़दीकी जो डिस्ट्रिक्ट मैनेजर होंगे उनसे कांटेक्ट करेंगे और कांटेक्ट कराने के बाद अपना डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन कराएंगे और डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन कराने के बाद आपको CSC ID मिल जाएगा। तो CSC ID लेने के लिए आपको इसी तरह से ऑनलाइन अप्लाई करना है। पहले आपको tec certificate apply करना है। tec certificate apply करने के बाद आपको ये वाला प्रोसेस कंप्लीट करना है और कंप्लीट करने के बाद आपको CSC ID मिल जाएगा और मिलने के बाद अपना जो भी आपका गवर्नमेंट का वर्क होगा आप अपना कर सकते हैं। तो चलिए मिलते हैं एक नए वीडियो में नए टॉपिक के साथ। जय हिंद।